Hello friends, this is Sunita and welcome to my channel. और आज हम a different kind of school या लेसन पढ़ने जा रहे हैं। और इसमें जो फर्स्ट हेडिंग है वो हम पढ़ते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है कि do you know these words if you don't find out their meanings bandage, clutch, cripple, honour, misfortune, system. इन सब वर्ड्स की हमें क्या करनी है, मीनिंग्स इस लेसन के द्वारा जाननी है। Look at the picture in this unit and guess in what way this school may be different from other school. अब हमको इस लेसन्स के पिक्चर्स को देखना है एंड हमें गेस करना है कि यह school कैसे डिफरेंट है अदर स्कूल्स से, यह school कैसा है, different from other school. Now अब हम यह लेसन स्टार्ट कर रहे हैं। देयर इज फर्स्ट पैरा। यहाँ पे नैरेटर बोल रहा है, जो इस पोयम को कह रहा है वह बोल रहा है कि I had heard a great deal about Miss Beam's school but not till last week did the chance come to visit it. मैंने बहुत ज़्यादा सुना है मिस बीम के school के बारे में, but not till last week, लेकिन लास्ट वीक से मैं चांस नहीं पाया हूँ वहाँ जाने का, मुझे अभी तक मौका नहीं मिला है, लेकिन अब इस समय मैं जा रहा हूँ। ठीक। Now when I arrived there was no one in sight but a girl of about twelve. In sight means to be seen, किस कोई दिखना। व्हेन आई अराइव्ड, जब मैं पहुंचा, देयर वहाँ पर, नो वन इन साइट, मुझे कोई भी नहीं दिखा, बट लेकिन सिर्फ क्या दिखी, a girl of about twelve, लगभग बारह साल की एक लड़की दिखी। Her eyes were covered with a bandage. अब ये बैंडेज वर्ड आ चुका है। हर आइज वर कवर्ड, उसके आइज, उसकी आंखें कवर थीं, ढकी गई थीं एक बैंडेज के द्वारा, एक पट्टी के द्वारा। And she and she was being led carefully between the flower beds by a little boy. और वह उसको एक लेड कर रहा था, एक बॉय लेड कर रहा था, मतलब लीड कर रहा था, बता रहा था कि केयरफुली ऐसे चलो वैसे चलो, आगे ये है, उसको लीड कर रहा था, समझा रहा था। Between the flower beds, flower जो वहाँ पे क्यारियाँ होती हैं उनके बीच से वे लोग चल रहे थे। बाय अ लिटिल बॉय, एक छोटे लड़के के द्वारा उसको लीड किया जा रहा था। Who was four years younger, शायद वह uh, चार साल उससे बड़ा होगा। She stopped and it looked like she asked him who had come. अब वह लड़की रुकी एंड उसको मतलब कुछ फील हुआ। जब हमारी आँखों में, जब हम, हमारे कोई सेंस काम नहीं करता है तो दूसरे सेंस ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं। जैसे अगर हम नहीं देख सकते हैं तो और सेंस हमारे एक्टिव रहेंगे और हमें महसूस होगा। एंड she asked him, लेकिन उसने पूछा, who had come, कि कौन आया है। He seemed to be describing me to her, और वह शायद मैं, मतलब मुझे ऐसा लग रहा था कि वह मेरे बारे में उसको बता रहा है। Then they passed on, और फिर वे वहाँ से गुजर गए। Now third para, Miss Beam was all that I had expected, middle aged, full of authority, yet kindly and understanding. यहाँ पे kindly means friendly, plump means stout, pleasantly fat. Pleasantly fat means ज़्यादा मोटी नहीं, गोल मोल सी, हल्की सी मोटी। Miss Beam was all that I had expected. Miss Beam वह सब थी जो मैंने एक्सपेक्ट किया था। मिडिल एज थी, मतलब लगभग फोर्टी या फिफ्टी या फोर्टी फाइव लमसम उनकी एज थी। फुल ऑफ अथॉरिटी, उनके पास पावर थी, because she was the she was the principal of that school. Yet kindly and understanding, और बहुत वह काइंडली थी, बहुत फ्रेंडली थी, बहुत प्यारी सी थी, एंड अंडरस्टैंडिंग, और उनमें समझने की शक्ति थी, वह सबको समझती थी। Her hair was beginning to turn grey, और उनके हेयर्स, बाल beginning to turn grey, grey होना शुरू हो गए थे, सफ़ेद होना शुरू हो गए थे। And she had the kind of plump figure that is likely to be comforting to a homesick child. और वह कैसी दिख रही थी? प्लम्प फिगर था, मतलब उनका जो शरीर था वो हल्का सा मोटा था। That is like जैसे कि घर में जो छोटे बच्चे होते हैं थोड़े से मोटू गोलू मोलू, उस टाइप की थी। I asked her some questions, मैंने उनसे कुछ क्वेश्चंस किए अबाउट हर टीचिंग मेथड्स, उनके टीचिंग जो पढ़ाने का तरीका था उसके बारे में, which I had heard were simple, जो कि मैंने सुना था कि, कि बहुत ही सिंपल है। अब फोर्थ पैरा है, no more than is needed to help them to learn how to do things, simple spellings, adding, subtracting, multiplying and writing. No more than is needed, जितनी ज़रूरत है बस हम उतना ही पढ़ाते हैं, उससे ज़्यादा नहीं पढ़ाते हैं। एंड हम क्या सिखाते हैं? सिंपल स्पेलिंग सिखाते हैं, एडिंग सिखाते हैं, add, subtraction, multiplication and writing, बस हम इतना सिखाते हैं। The rest is done by reading to them by and by interesting task. और रेस्ट जो और भी चीज़ें वो जो सीखने की चीज़ें हैं वह क्या हम देखते हैं, उनका इंटरेस्ट देखते हैं, उस आधार पर हम उनको और ज़्यादा सिखाते हैं। During which they have to sit still and keep their hands quiet. और जब वह पढ़ते हैं तो उनकी ये शर्त है कि वह शांति से बैठेंगे और कीप their hands quite, और अपने हाथ को क्वाइट रखेंगे, मतलब शांत रखेंगे ताकि दूसरे को डिस्टर्ब ना हो, इधर उधर किसी को मारेंगे खोदेंगे नहीं। There are practically no other lessons, और वहाँ पे प्रैक्टिकली नो अदर लेसन, ज़्यादा लेसन्स नहीं पढ़ाए जाते हैं। And fifth para is the real aim of this school is not so much to teach to as to teach thoughtfulness, kindness to others and being responsible citizens. And जो रियल एम है इस स्कूल का पढ़ाने का, not to teach, बहुत ज़्यादा पढ़ाने का एम, एम नहीं है। Thought as to teach thoughtfulness, thought as to teach thoughtfulness मतलब उनको यह सिखाना है कि उनके अंदर सोचने की शक्ति आए और क्या चीज़ें डेवलप हों, काइंडनेस टू अदर्स, दूसरों के लिए दया भाव, एंड बीइंग रिस्पॉन्सिबल सिटीजन, और वह क्या बने, एक रिस्पॉन्सिबल सिटीजन बने, एक रिस्पॉन्सिबल माने बना यहाँ दायित्व लेने वाले लोग बने वह। Look out of the window a minute will you, कि आप look out the window, window से बाहर देखिए, क्या आप देखेंगी? तो ये मिस बीम कह, मिस बीम कहती हैं कि आप देखेंगे, नैरेटर को बोलती हैं जो इस स्टोरी वो कह रहा है, जो वहाँ पे गए हुए हैं। I went to the window which overlooked a large garden and a playground at the back. I went to the window, मैं विंडो पर गया, विच ओवरलुक्ड सिर्फ ओवरलुक किया, मतलब हल्की सी झलक ली, अ लार्ज गार्डन की एक लार्ज गार्डन है, and a playground at the back, और एक बड़ा सा प्ले ग्राउंड है। What do you see Miss Beam asks, कि आप क्या दे, आपने क्या देखा? Miss Beam asked, Miss Beam ने पूछा, आस्क्ड मीन्स पूछना, और यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल मीन्स में अवेयर ऑफ their duties, यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल मीन्स है जो अपने ड्यूटीज़ के बारे में, अपने कर्तव्य के बारे में जानता हो, वही क्या है, रिस्पॉन्सिबल है। Now seventh para is I see some very beautiful grounds, कि मैं देख सकती हूँ कि बहुत ब्यूटीफुल ग्राउंड है। I said, मैंने कहा, and a lot of jolly children, और बहुत सारे क्या हैं, जॉली चिल्ड्रन, मतलब बहुत खुशमिजाज चिल्ड्रन हैं। It's pains मी, लेकिन मुझे कुछ थोड़ा सा दिक्कत लग रही है जो मुझे दर्द पहुंचा रही है, though to see that they are not all so healthy and active looking, और लेकिन वह जो बच्चे हैं वह बहुत हेल्दी नहीं दिख रहे हैं और एक्टिव नहीं दिख रहे हैं। When I came in I saw one poor little girl being led about. और जब मैं अंदर आई थी तो मैंने देखा था कि एक पुअर लड़की को लेड कर रहा था एक लड़का, मतलब वह आँख में पट्टी लगाई हुई थी, शायद वह अंधी थी, मुझे ऐसे लगा। She had some trouble with her eyes, उसकी आँखों में कुछ ट्रबल थी, दिक्कत थी। Now I can see two more with the same difficulty, और अभी भी मैं देख सकती हूँ दो और लोगों को जो कि उसी प्रकार की डिफ़िकल्टी से गुजर रहे थे। And they and there's a girl with a crutch watching to watching the others at play. And there's a girl, and और वहाँ पे एक ऐसी लड़की है with a crutch. Crutch means यहाँ है कि बैसाखी, जिसके सहारे हम चलते हैं। जब पैर में दिक्कत होती है तो हम क्लच को लेते हैं, जो कि यहाँ हाथ के अंदर रख के उसमें चला जाता है, बैसाखी जिसे बोलते हैं। Watching the others at play, वो क्या कर रही है, विद अ क्लच, क्लच के साथ वहाँ पे वॉच कर रही, देख रही है अदर्स, दूसरे को खेलते हुए। She seems to be a hopeless cripple, और लेकिन वह कैसी दिख रही है, होपलेस लग रही, एकदम से होपलेस क्रिपल, मतलब उसमें आशा नहीं है, ऐसी क्रिपल। क्रिपल मीन्स यहाँ पे होता है cause to become unable to walk, जिसको वॉक करने में, जिसको चलने फिरने में दिक्कत हो वो क्या है, क्रिपल है। चलने फिरने में जब दिक्कत होती है तो that's called cripple. And hopeless means unfortunate without hope, जिसके पास होप ना हो। And Miss Beam laughed, Miss Beam laughed, हंसती हैं। ओह नो she said, उन्होंने कहा अरे नहीं, she said, उसने, उन्होंने कहा she is not really lame, वह सच में लेम नहीं है। ठीक, this is only her lame day. Lame means यहाँ पे जो अनेबल हो, पैर से चलने में असमर्थ हो, वो लेम है। This is only her lame day, यह तो उसका लेम डे है। The others are not blind, और जो दूसरे हैं वो भी ब्लाइंड नहीं है, वो भी अंधे नहीं हैं। It is only their blind day, सिर्फ वह उनका ब्लाइंड डे है, अंधा मतलब अंधे बनने का दिन है। I must have looked very surprised, और मैं क्या हो गया, बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज हो गया। एंड शी लाफ्ट अगेन, और वह दोबारा फिर हंसी, मेरा चेहरा देख के वह फिर दोबारा हंसने लगी कि ये तो इतना सरप्राइज हो रहा है। तो नाइन्थ पैरा है, this is a very important part of our system, यही तो हमारे सिस्टम का बहुत इम्पॉर्टेंट पार्ट है। To make our children appreciate and understand misfortunate we make them share in misfortune too. क्योंकि हम अपने बच्चों को क्या सिखाते हैं कि दूसरों की मिसफॉर्चून, जिसके साथ कुछ ऐसी बुरी घटना हो गई, मिसफॉर्चून में यहाँ पे दे दिया है कि अनफॉर्चुनेट कंडीशन, बैड लक, अगर किसी के साथ बैड लक हो जाता है तो हम उनको समझने की कोशिश कर सकें, हम उन्हें समझ सकें कि वे क्या फील कर रहे हैं। तो ये सब चीज़ें हम यहाँ सिखाते हैं। We make them share in misfortune too, कि मिसफॉर्चून क्या होती है ये हम उन्हें बता रहे हैं। Each term every child has one blind day. Her term में जो स्कूल में syllabus होता है उसमें टर्म डिसाइड होती हैं, तो ईच चाइल्ड, सभी चाइल्ड के लिए वन ब्लाइंड डे बनाया जाता है, वन लेम डे बनाया जाता है, one deaf day, one injured day and one dumb day. ये सारे डेज बच्चों के साथ मनाए जाते हैं और एक एक करके बच्चा इन सबको पार्टिसिपेट करता है और जो डिसेबल्ड लोग हैं उनके बारे में वह सीखता है कि उनके कितनी दिक्कत होती है। अगर कोई अंधा है तो उसे कितनी दिक्कत होती है, कोई लंगड़ा है तो उसे कितनी दिक्कत होती है, कोई बहरा है या कोई गूँगा है तो उसे कितनी दिक्कत होती है। ये हम बच्चों को सिखाने की कोशिश करते हैं ताकि वह सीख सकें और जिसके साथ भी मिसफॉर्चून होती है उसे समझ सके और उसकी हेल्प कर सके। During the blind day their eyes are bandaged absolutely and absolutely and they are on their honour not to peep. During the blind day, जब ब्लाइंड डे होता है तो उनकी आईज को बाँध दिया जाता है and they are on their honour not to peep, और वह पीप मीन्स, पीप मीन्स चुप्पे चुप्पे देखना ये होता है, तो वो अपने ऑनर में रहते हैं, मतलब है कि उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कि वे देखेंगे नहीं। The bandage is put on overnight so they wake blind. अब बैंडेज, अब उनकी आँखों में कब पट्टी लगा जाती है? रात को ही पट्टी लगा दी जाती है, सुबह पट्टी नहीं लगाते हैं कि सुबह वो उठे फिर वो देख ले हर जगह फिर उसके बाद पट्टी लगाते हैं, उससे कोई, उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसीलिए रात से ही उनको पट्टी लगा दी जाती है ताकि वह सुबह उठ के कुछ भी ना देख सके। This means that they need help with everything, कि उससे वह जान पाएँगे कि जब अंधे हो जाते हैं तो हर चीज़ में हमें किसी की ज़रूरत पड़ती है। Other children are given the duty of helping them, और, और दूसरे चिल्ड्रन की क्या ड्यूटी होती है कि उन चिल्ड्रन का हेल्प करें जिनका ब्लाइंड डे है या इंजर्ड डे मना रहे हैं, एंड लीडिंग देम अबाउट, उनको लीड करें, उनको बताएँ कि कैसे क्या करना है। They are learn so much this way both the blind and the helpers, और इस तरीके से दोनों लोग सीख पाएँगे, जो कि ब्लाइंड है और जो हेल्प कर रहे हैं वो दोनों लर्न करेंगे इस वे से। Now are on their honour means have promised, यहाँ पे जो ऑनर का जो मीनिंग आया था मतलब उन्हें प्रॉमिस करना है कि वो पीप नहीं करेंगे, देखेंगे नहीं। एंड अब हम स्टोरी ख़त्म करने की ओर बढ़ रहे हैं। Now tenth para is there is no mystery about it, Miss Beam continued. Miss Beam आगे कहती हैं कि there is no misery about it, यहाँ पे कोई भी डिफ़िकल्टी नहीं है, अनप्लीजेंटनेस नहीं है। Everyone is very kind, सभी लोग बहुत ही काइंड हैं, बहुत ही दयालु हैं। And it is really something of a game, और यह एक गेम की तरह है। Before the day is over, कि बच्चे मतलब इंतज़ार करते हैं कि कब दिन ख़त्म हो। Even the most thoughtfullest child realise जब before the day is over over होने से पहले मतलब डे के ओवर होने से पहले, दिन के ख़त्म होने से पहले, कोई अगर थॉटफुललेस चाइल्ड भी है कि मतलब जिसके अंदर सोचने समझने की क्षमता नहीं है, वह इन चीज़ों को नहीं मानता है, दयालु जैसी चीज़ों को, काइंडनेस जैसी चीज़ों को नहीं मानता है, वह चाइल्ड भी रियलाइज़ करने लगता है कि हाँ मिसफॉर्चून क्या होता है, कितनी दिक्कतें होती हैं, कितनी लोगों को परेशानियाँ होती हैं मिसफॉर्चून होने से, दुर्घटना होने से। The blind day is of course really the worst. Blind day is, blind day जो होता है, जो अंधे अंधों का जो दिन मनाने का जो दिन है, सच में यह एक वर्स्ट दिन है, मतलब बहुत ही बेकार दिन है। But some of the children tell me that the dumb day is the most difficult. लेकिन कुछ चिल्ड्रंस मुझसे कहते हैं कि ब्लाइंड डे से ज़्यादा दिक्कत तो डम डे में है, क्योंकि उसमें तो हम बोल ही नहीं सकते, कोई भी हमको कुछ भी बोल रहा है हम बोल ही नहीं सकते हैं, तो वो हमें डिफिकल्ट लगता है। बच्चे कहते हैं we can not bandage the children's mouth, हम उनके माउथ को, मुंह को तो बैंडेज नहीं बांध सकते, मुंह में पट्टी तो नहीं लगा सकते हैं। So they really have to exercise their will power. इसीलिए उनको क्या करना है, अपने will power से, अपने दृढ़ इच्छा शक्ति से अपने आप को कंट्रोल करना है, और इस तरीके से बच्चे अपने आप को कंट्रोल करना सीखते हैं। Come into the garden and see for yourself how the children feel about it. कि गार्डन में आइए और आप खुद देखिए कि how the children feel, कि बच्चे कैसा फील करते हैं। Miss Beam led me to one of the bandage girl. Miss Beam मुझे एक uh, जिसकी आंखों में पट्टी लगी हुई है उस गर्ल गर्ल के पास ले जाती हैं। Here's a gentleman come to talk to you. वह उस लड़की से कहते हैं कि यहाँ देखिए एक जेंटलमैन आए हुए हैं जो आपसे बात करना चाहते हैं। मिस बीम कहती हैं एंड लेफ्ट अस, और वो हमें वो छोड़ के चली जाती हैं, हम दोनों को बात करने के लिए वो छोड़ के चली जाती हैं। Come to talk means who has come to talk, जो बात करने आया है। Awful means bad. Don't you ever peep, I asked the girl. अब यहाँ पे नैरेटर उस लड़की से पूछता है कि क्या कभी भी तुम झांकती नहीं हो, कभी भी तुम चुप्पे से नहीं देखती हो। ओह नो she exclaimed. वह लड़की कहती ओह नो, नहीं, कभी नहीं। That would be cheating, कि यह तो चीटिंग हो जाएगी। But I had no idea it was so awful to be blind. लेकिन मुझे आइडिया नहीं था कि यह बहुत ही ऑफुल, बहुत ही बैड है कि ब्लाइंड होना। You can't see a thing, आप कुछ भी, एक भी चीज़ नहीं देख सकते हो। You feel you are going to be hit by something every moment, और आपको हर मोमेंट, हर क्षण लगता है कि आप किसी से हिट हो जाओ, किसी से लड़ भिड़ जाओगे, टकरा जाओगे। It's such a relief just to sit down. और सबसे ज़्यादा रिलीफ कब होती है कि हम बैठे रहें, क्योंकि हम अंधे हैं, बैठे रहेंगे तो किसी से लड़ने का, किसी से टकराने का हमें कोई डर ही नहीं रहेगा।
हाँ, और आगे होता है I asked are your helpers kind to you, are your helpers kind to you. I asked, मैंने पूछा कि जो तुम्हें हेल्प करते हैं वो तुम्हारे लिए काइंड रहते हैं, तुम्हारे प्रति दयालु भाव रखते हैं? फेयरली, हाँ रखते हैं, but they are not as careful as I shall be when it is my turn. कि लेकिन उतना भी ख्याल नहीं रखते हैं जितना कि मैं, जब मेरा टर्न होता है मैं जितना ख्याल रखती हूँ उतना वो लोग ख्याल नहीं रखते हैं। But those that have been blind already are the best helpers, लेकिन जो पहले से ही ब्लाइंड डे मना चुके हैं वो लोग बेस्ट हेल्पर्स होते हैं। It's perfectly ghastly not to see. Perfectly ghastly means बहुत ही ज़्यादा, ये घास्टली मीन्स फियरफुल है, बहुत ही ज़्यादा डरावना ये चीज़ है कि हम कुछ नहीं देख सकते हैं। I wish you would try, मैं कहूँगी कि आप भी ट्राई करो। Shall I lead you anywhere, I asked, मैंने पूछा, ये नैरेटर पूछता है उस लड़की से कि shall I lead you anywhere, कि मैं आपको कहीं ले जाऊं। तो वह लड़की आगे बोलती है ओह यस she said, कि वह लड़की बोलती कि हाँ बिल्कुल मुझे ले चलिए। Let's go for a little walk, चलिए थोड़ा सा लिटिल वॉक, थोड़ा सा टहला जाए। Only you must tell me about things, आप मुझे सिर्फ चीज़ों के बारे में बताएं जो हो रहा है। I shall be so glad when today is over, मैं बहुत ही खुश हो जाऊंगी जब यह दिन ख़त्म हो जाएगा। The other bad days can't be half as bad as this, जो दूसरे बैड डेज हैं कांट बी हाफ, हाफ नहीं हो सकते, एज बैड एज this, जितना कि ये बैड है। Having a leg tied up and hopping about on a crutch is almost fun. और मैं ये सोच रही हूँ कि अगर जब लेड को, लेग को, जब पैर को टाई अप कर दी, जब मतलब लंगड़े वाला दिन होता है, जब हम पैर से नहीं चल सकते हैं, क्लच वाला जब दिन होता है, तो हमारे लेग्स को, हमारे पैरों को टाइड अप कर दिया जाता है, बांध दिया जाता है। And hopping about on a crutch, हम क्लच पर होते हैं, हम बैसाखी पर होते हैं, is almost fun, यह हमारे लिए तो फन जैसा हो जाता है। I guess, जैसा कि मुझे लगता है। Having an arm tied up is a bit more troublesome, लेकिन जब आर्म को, जब हाथों को टाइड अप कर दिया जाता है, बांध दिया जाता है, तो is a bit more troublesome, ये कुछ थोड़ा मतलब ज़्यादा ट्रबल है, ज़्यादा दिक्कत है इसमें। Because you can't eat without help, क्योंकि आप कुछ भी नहीं खा सकते बिना हेल्प के, कुछ भी नहीं खा सकते। एंड थिंग्स लाइक that, और और भी चीज़ें जो हाथों से की जाती हैं वो आप बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। I don't think I will mind being deaf for a day. और मुझे नहीं लगता कि मैं डेफ वाला कर सकूँगी काम, एटलीस्ट not much, ज़्यादा नहीं कर सकती। But being blind is so frightening, लेकिन ब्लाइंड होना, अंधे होना सबसे ज़्यादा फ्राइटनिंग, सबसे ज़्यादा डरावना है। My head aches all the time just from worrying that I will get hurt. और मेरा इसी से सर दुखता रहता है या फिर मतलब ये टेंशन हो जाती है कि, कि मैं कहीं पे टकरा ना जाऊँ। वेयर are we now, हम कहाँ पर हैं अब। In the play ground I said. अब नैरेटर बताता है उसको कि हम लोग प्ले, प्ले ग्राउंड में हैं। We are, uh, walking toward the house, हम हाउस की तरफ जा रहे हैं। Miss Beam, Miss Beam is walking up and down the garden with a tall girl. Miss Beam क्या कर रही हैं? वॉकिंग, वॉकिंग कर रही हैं, चल फिर रही हैं, इधर उधर चल फिर रही हैं। विद अ टॉल गर्ल, एक टॉल गर्ल, एक लंबी सी लड़की, उसके साथ चल फिर रही हैं। What is the girl wearing, अब ये लड़की पूछती है कि उस लड़की ने क्या पहना हुआ है। My little friend asked. तो a blue cotton shirt and a pink, pink blouse. तो नैरेटर उसको बताता है कि उसने एक कॉटन स्कर्ट पहनी हुई है एंड पिंक, पिंक ब्लाउज पहनी हुई है। I think it's Millie, she said. या लड़की बोलती है कि शायद ये तो मिली है। What colour is her hair, कि उसके बालों के क्या कलर हैं। वेरी लाइट I said, मैं बताता हूँ उसको कि बहुत ही लाइट है, हल्के हैं। यस it's मिली, ये तो सच में मिली है। She is the head girl, वह क्या है, हेड गर्ल है। There, there an old man tying up roses. और वहाँ अब ये नैरेटर उस लड़की से बताते हैं कि वहाँ पे एक ओल्ड मैन है जो कि रोजेस को लगा रहे हैं। यस that's Peter, हाँ वो तो पीटर है। He is the gardener, वो तो गार्डनर है, माली है। He is hundreds of years old, वो तो हंड्रेड्स ऑफ ईयर्स ओल्ड हैं, बहुत ही सौ साल पुराने हैं वो तो। And here comes a girl with curly red hair, she is on crutches. और नैरेटर उसको बताता है कि एक लड़की आ रही है जो कि कर्ली रेड हेयर है, उसके कर्ली, कर्ली हेयर हैं, घुंघराले बाल हैं रेड कलर के। And she is on crutches, वो बैसाखी पे है। That's Amrita, she said, वह तो अमृता है। She said, वह कहती है कि वो तो अमृता है। Now and so we walked on, और हम आगे बढ़ते हैं। Gradually I discovered that I was ten times more thoughtful than I ever thought I could be.
Gradual mean slowly. I gradually मैंने मतलब धीरे धीरे मतलब मैंने यह महसूस किया, डिस्कवर किया, पाया कि that I was ten times more thoughtful, मैं दस गुना और ज़्यादा थॉटफुल मैन बन गया। थॉटफुल मन यहाँ पे सोच विचार कर सकने वाला। देन आई एवर थॉट, जितना कि मैंने आज तक भी नहीं सोचा होगा। आई कुड बी, कि मैं ऐसा मतलब कर सकते हैं, ऐसा हो सकता है। आई ऑल्सो रियलाइज्ड, मुझे रियलाइज हुआ कि that if I had to describe people and things to someone else it made them more interesting to me. अगर मैं किसी को ये सब चीज़ें डिस्क्राइब करूँ या बताऊँ कि मतलब जैसे लोगों की हेल्प करना है, तो यह और ज़्यादा इंस्ट्रक इंटरेस्टिंग हो जाएगा मेरे लिए। When I finally had to leave, और जब मुझे फाइनली अंततः जाना था उस स्कूल को छोड़ के, आई टोल्ड मिस्टर बीम, मैंने मिस्टर बीम से कहा कि that I was very sorry to go, कि मैं बहुत ज़्यादा सॉरी फील कर रहा हूँ जाने के लिए। ओह शी रिप्लाइड, अरे उसने उन्होंने रिप्लाई किया, then there is something in my system after all. अब आपने माना ना कि मेरे सिस्टम में कुछ तो अलग है जो मेरे स्कूल को दूसरे स्कूल से अलग करता है। And that is the question. And हमें यहाँ पे इस स्टोरी में यह सिखाने की कोशिश की गई है कि कैसे डिसेबल्ड लोगों को दिक्कत होती है, हम कैसे बच्चों को सिखा सकते हैं कि डिसेबल्ड लोगों को कितनी दिक्कत होती है और कैसे उनकी मदद करनी है, मिसफॉर्चून क्या होता है, दूसरे की ट्रबल क्या होती है। दिस इज़ ये यही इस स्कूल का पर्पज़ है। एंड uh, मुझे तो लगता है कि शायद सच में हमारे स्कूल में ऐसी एजुकेशन होनी चाहिए ताकि हम एटलीस्ट हमें ज़्यादा पढ़ने आता हो चाहे ना आता हो, लेकिन हमें ये पता होना चाहिए कि काइंडनेस क्या होती है, एम्पैथी क्या होती है, दूसरों की मदद करना क्या होता है, एक हम गुड सिटीजन बन सकें। Thank you so much. And अब ये लेसन यहाँ ख़त्म होता है। अब आगे एक्सरसाइज हम दूसरे किसी वीडियो में करेंगे। Thank you, thank you so much.